जय महाकाल। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। 2021 में गुरु शुक्र और सूर्य का महाशुभ योग जो इंसान की किस्मत बदलेगा, यानी नौ राशि वालों के लिए बहुत ही शुभ रहने वाला है ये योग। पुत्र प्राप्ति के योग बनेंगे, धन प्राप्ति होगी, घर में सुख शांति रहेगी, नौकरी बिजनेस और शीघ्र शादी के भी योग बनेंगे। कौन कौन सी हैं वह राशियां जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें। साल 2021 के राजा मंगल और मंत्री मंगल का प्रभाव बहुत कुछ बदलने वाला है। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको नौ राशियों की जानकारी दे रहा हूं और राशियों के साथ में मैं पुत्र प्राप्ति के, धन प्राप्ति के कुछ उपाय भी लास्ट में बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक वॉच करें। भगवान महाकाल की कृपा से नौ राशि वालों के बहुत ही शुभ योग हैं। ये मैं नाम के हिसाब से बता रहा हूं, नाम के हिसाब से जिनके भी नाम से योग बनते हैं, अगर आपकी कुंडली है तो उसको चेक कराएं। और 2021 में ज्यादातर लोगों के शुभ ही योग हैं। साथ में शुभ योगों के साथ साथ में कुछ सावधानियां भी आपको बरतनी ही होंगी। साल 2021 में बहुत ही अच्छा योग बन रहा है। कई सालों के बाद में, बहुत समय के बाद में ऐसा शुभ योग बना है कि सारे बहुत ही अच्छे शुभ ग्रह एक साथ एक राशि में आ रहे हैं और इस योग के द्वारा लक्ष्मी माता की कृपा होगी, यानी माता लक्ष्मी अपनी कृपा बरसाएंगी नौ राशि वालों के ऊपर। वैसे तो बारह राशि वालों के लिए शुभ योग है, लेकिन नौ राशि वालों के ज्यादा शुभ योग रहने वाले हैं। भगवान महाकाल की पूजा के साथ साथ में कुछ ऐसे उपाय भी आपको करने जिससे आपकी मनोकामना पूरी हो। जी हाँ, सबसे पहले बात करता हूं मैं मेष राशि की। दोस्तों, मेष राशि जिसके स्वामी है मंगल, साल की शुरुआत में वह अपने यानी मेष राशि में ही विराजमान रहेंगे और मेष राशि की किस्मत तय करेंगे। वहीं से वह नौ राशियों पर दृष्टि भी डालेंगे। वहीं शनिदेव अपने घर में विराजमान हैं और शनिदेव अपने घर में रह करके नौ राशियों पर दृष्टि डालेंगे। शनिदेव के साथ में योग बनेगा गुरु, शुक्र, सूर्य, बुध का, जिसे बहुत ही शुभ योग कहते हैं, यानी मेन मेन ग्रह एक साथ रहेंगे। ग्रहों के राजा सूर्य, न्यायपति शनि, देवगुरु बृहस्पति, शुक्राचार्य, दैत्यगुरु शुक्राचार्य और साथ में रहेंगे बुध, जो समय को बहुत परिवर्तित करेंगे।
मेष राशि का बहुत ही अच्छा भाग्य रहेगा, यानी भूमि जायदाद आदि के योग बनेंगे, पुत्र प्राप्ति के योग बनेंगे, कर्जा दूर होगा, साथ में कुछ मुसीबतें आ सकती है, यानी जैसे आप तरक्की करेंगे तो कोई ईर्ष्या करने वाला आपका आपका अहित करने का सोचेगा, तो किसी पर भी आंख बंद करके विश्वास ना करें। दूसरी वृषभ राशि, वृषभ राशि का जो भाग्य रहेगा वह असमंजस भरा रहने वाला है, यानी ग्रहण की दृष्टि रहेगी, साथ में जो राहु का गोचर है वह आपकी किस्मत एकदम बदलेगा, साथ ही मुसीबत भी एक साथ आ सकती है। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें, जो भी कार्य करें पूरी सूझबूझ के साथ में करें, घर वालों पर विश्वास ज्यादा करें, बाहर वालों पर कम विश्वास करें, क्योंकि राहु हमेशा बुद्धि को भ्रमित करता है। दूसरे की बात में आप घर वालों से लड़ाई झगड़ा ईर्ष्याबाजी ना करें। आपके पुत्र धन प्राप्ति के अच्छे योग हैं, नौकरी भी के योग हैं, जहां पर नौकरी कर रहे हैं वहां पर करते रहें, प्रमोशन आपका होगा। वहीं तीसरी मिथुन राशि है। मिथुन राशि वालों को खान पीन का अपना विशेष ध्यान रखना होगा। खान पीन की तरह खान पीन पर विशेष कंट्रोल रखें और स्वास्थ्य के प्रति जागरूक रहें। वाहन आदि होशियारी से चलाएं, इन बातों का विशेष रूप से ध्यान रखें। और संतान प्राप्ति के आपके योग हैं, शीघ्र शादी के भी योग बनेंगे, हर मनोकामना आपकी पूरी होगी। साथ में विश्व देव की पूजा और गणेश जी की पूजा जरूर करें। नौ राशि वाले प्रति बुधवार की बुधवार को भगवान गणेश जी के सामने शुद्ध देसी घी का दीपक जलाएं, ओम गं गणपते नमः मंत्र का जाप करें और एक बड़ के पत्ते पर ओम गं गणपते नमः लिख करके या बेलपत्र के पत्ते पर लिख करके भगवान गणेश जी को अर्पण करें और भगवान के मंत्रों का जाप करें। ओम पार्वती प्रिय नंदनाय स्वाहा, इस मंत्र का जाप करें, शीघ्र ही मनोकामना पूरी होगी पुत्र और धन की। अगली जो राशि है वह है Singh Rashi. Singh Rashi का बहुत ही अच्छा शुभ योग है। Singh राशि वालों को पुत्र धन की प्राप्ति होगी। परिवार में कोई शुभ समाचार आएगा जिसकी वजह से आपको सफलता मिलेगी, तो कोई टेंशन का समाचार भी आ सकता है। आपके पिता का आपको सहयोग मिलेगा, आपके भाई बंधुओं से आपको सहयोग मिलेगा, वहीं आपके नए मित्रों के द्वारा आपके नए कार्य शुरू होंगे।
गृहस्थ जीवन में शुभ संकेत मिलेंगे, धन प्राप्ति के योग आपके पूरे रहेंगे, माता लक्ष्मी की भरपूर कृपा होगी। वहीं तुला राशि वालों के भी अच्छे खासे योग हैं। तुला राशि वालों को संतान धन की प्राप्ति होगी। आप मेहनत करेंगे, आपको लाभ मिलेगा, आपका काम अच्छा चलेगा। धीरे धीरे अब काम में सुधार भी आना शुरू हो जाएगा। आपके जो लाइफ पार्टनर है उनके स्वास्थ्य का प्रति ध्यान रखें और आपके शीघ्र ही नए कार्य भी शुरू हो जाएंगे। वहीं वृश्चिक राशि वालों को संतान धन की प्राप्ति होगी। बहुत ही अच्छे उनके भी शुभ योग बन रहे हैं। karj se mukti मिलेगी, अपना मकान बनेगा और जो कार्य आप सोच रहे हैं करने की वह कार्य भी आपका पूरा होगा। धनुराशि वालों के भी अच्छे योग हैं। साल की शुरुआत में सूर्य बुध आदित्य योग बन रहा है जो बहुत ही शुभ योग माना जाता है। उसके बाद में मार्च के बाद में फिर आपके जो है बहुत ही अच्छे योग बन जाएंगे। फिलहाल में देवगुरु बृहस्पति नीच राशि के चल रहे हैं, तो इसलिए थोड़ा सा समय आपको संभल करके निकालना है। अगली राशि की बात करें मकर राशि, जो बहुत ही शुभ रहने वाली है। चतुर्थ ग्रह योग और षष्ठ ग्रह योग मकर राशि वालों को अच्छी खासी सफलता दिलाएगा। विद्यार्थियों को अच्छे खासे अंक मिलेंगे। विद्यार्थियों को पढ़ाई में ध्यान रखना है, फोकस अपना पूरा पढ़ाई की तरफ रखना है। आपके प्रत्येक कार्य संपन्न होंगे। आपके कैरियर की तरफ से भी आप निश्चिंत रहेंगे। नए डिसीजन लेने में आपको हेल्प मिलेगी। वही कुंभ राशि वालों के भी अच्छे खासे योग हैं। कुंभ राशि वालों को भी संतान धन की प्राप्ति होगी और आने वाला साल बहुत ही अच्छा रहने वाला है। दोस्तों, आप नौ राशि वाले संतान गोपाल मंत्र का पाठ करें। भगवान शालग्राम जी पर तुलसी के ग्यारह पत्ते प्रतिदिन चढ़ाना शुरू कर दें और भगवान शिव जी पर पंचामृत से।